सोमवार को हुई शादी और मंगलवार को हो गया बच्चा। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि किस तरीके की घटना हम आपको बताने जा रहे हैं। ये घटना बिल्कुल सच्ची घटना है। ये घटना हमारे उत्तर प्रदेश की है और बहुत नज़दीक की हमारे घटना है दोस्तों। और उत्तर प्रदेश हो या देश का कोई भी इलाका हो, इस तरीके की घटनाएँ अब नए तरीके से धोखे की हमारे सामने आ रही हैं कि जिसकी कोई कल्पना भी जल्दी नहीं करता। ऐसी एक दो नहीं, हम तीन घटनाओं के बारे में बताएंगे दोस्तों आपको, जो हाल ही की घटनाएं हैं। और इन घटनाओं में लगभग सारी घटनाओं में एक जैसी समानता है। समानता ये है कि लड़की के माता-पिता ने लड़की के गर्भवती होने पर आनन फानन में अपना बोझ किसी और के ऊपर डालने के उद्देश्य से उसकी शादी कर दी और शादी के बाद तुरंत बच्चा पैदा होने पर या दस दिन के अंदर बच्चा पैदा होने पर सारे के सारे राज खुल गए और समाज में शर्मिंदगी का सबब ही नहीं बने, बल्कि इस तरीके की सनसनीखेज वारदातें सुन करके लोगों के मन में एक नए प्रकार के धोखे का अंदेशा हो गया। अब कौन विश्वास करेगा किसी की शादी करने से पहले कि उसकी कोई मेडिकल जांच तो कराएगा नहीं, क्योंकि मेडिकल जांच कराएगा तो शादी आपस में तय होंगी नहीं, आपस में विवाद होगा। तो कहीं ना कहीं इस तरीके की घटनाएं यदि हमारे समाज में घट रही हैं तो अपने आप में बेहद चौंकाने वाला है, बहुत संवेदनशील मामला है, रिश्तों को बिगाड़ने वाला मामला है। दोस्तों, हम आपको बताते चलें कि बुलंदशहर की रहने वाली एक युवती की शादी सोमवार को ग्रेटर नोएडा के दखनौर इलाके में संपन्न हुई। दूसरे दिन रिसेप्शन था, बहू घर आई हुई थी, सारे लोग हंसी खुशी थे, नाच गाने घर में चल रहे थे, गिफ्ट का लेन देन चल रहा था। अचानक स्टेज पर बैठे बैठे दुल्हन के पेट में हो गया दर्द, और वो दर्द साधारण दर्द नहीं था, वो दर्द जो था वो बच्चा पैदा होने का दर्द था, जिसको अंग्रेजी में लेबर पेन कहा जाता है। और 24 घंटे के अंदर परिस्थितियां बदलीं और उस लड़की ने, उस नवविवाहिता ने अपने बच्चे को जन्म दे दिया, एक सुंदर से लड़के को जन्म दे दिया। और वाद विवाद होने लगा और बहुत तेज़ी से स्थितियां बिगड़ें उससे पहले जो है ये महिला, ये नवयुवती अपने मायके में जा कर के अपने बच्चों के साथ बैठ गई। दोस्तों, हम आपको एक दूसरा मामला बत-, बताते चलें। दूसरा मामला है कानपुर का, कानपुर उत्तर प्रदेश का मामला है ये, और रुद्रा नाम के गांव का ये मामला है। वहाँ पर एक परिवार में शादी हुई और शादी होने के बाद जब दुल्हन कुछ दिनों के लिए अपने मायके जाती है, जिसको हमारे यहाँ संस्कारों में पग फेरे की रस्म कही जाती है, यानी कि शादी के दो तीन दिन चार दिन बाद जो भी जहाँ जैसी भी व्यवस्था है वो अपने मायके के लिए जाती है। और जब मायके वो लड़की गई जिसकी शादी हाल ही में हुई थी, जब वो मायके गई तो वहाँ से लौट करके जब वो ससुराल आई तो उसके शारीरिक लक्षणों के अनुसार उसके ससुराल वालों को शक हुआ और उन्होंने जब उसकी जांच कराई तो पता चला कि वो लड़की प्रेग्नेंट है, गर्भवती है।
दोस्तों, हम आपको बताते चलें कि ये बात जब तेज़ी से फैलने लगी तो उस लड़की ने सीधा सीधा बता दिया कि मेरे ही गांव के कुछ लड़कों ने मेरे साथ रेप किया था और इस वजह से जो मैं गर्भवती हुई हूँ। और मात्र दस दिन के बाद उस लड़की ने भी एक बच्चे को जन्म दिया। ग्रेटर नोएडा और कानपुर की घटना के अलावा भी एक घटना की खबर और आ रही है दोस्तों। ये हरियाणा में एक जगह है अम्बाला, पंजाब वाला अम्बाला नहीं है ये, हरियाणा के अम्बाला से एक खबर आ रही है। इसी तरीके से एक युवक और युवती का विवाह हुआ और शादी के रस्म के दौरान ही उस युवती के पेट में दर्द उठा, उसको सरकारी हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया तो वहाँ पता चला कि लड़की जो है वो नौ महीने की गर्भवती है। और उसके कुछ दिनों के बाद ही उस लड़की ने अपने बच्चे को जन्म दिया। इस और इस बात को भी हम आपको बताते चलें कि लड़की के परिवार वालों ने साफ इनकार कर दिया कि हमें भी नहीं पता था कि हमारी लड़की जो है वो गर्भवती थी, ये कैसे हो सकता है। दूसरी बात हम आपको बताते चलें कि लड़की ने इस बात को भी स्वीकार कर लिया कि मेरे संबंध मेरे पड़ोस में रहने वाले एक शादीशुदा व्यक्ति से था। अब मामला जो है वो न्यायालय तक पहुंच गया है। तो इस तरीके की घटनाएं हमारे समाज में जो घट रही हैं वो धोखाधड़ी की एक नई मिसाल है, एक नए तरीके के केस हमारे सामने आ रहे हैं और कहीं ना कहीं हमारे समाज को में ये सब की सब घटनाएं विचलित कर देने वाली हैं, झकझोर के रख देने वाली हैं और नए रिश्ते बनाने वालों को सोचने पर मजबूर कर देने वाली है। दोस्तों, मैं हूं हरिओम श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel unique news one और Facebook page unique news one. Comment करके हमें ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि इस तरीके की घटनाओं के बारे में आप क्या सोचते हैं।